आज इस वीडियो में हम RGB LED का इस्तिमाल करके एक एक्सपिरिमेंट करेंगे पिछले एक्सपिरिमेंट में हमने LED का इस्तिमाल करके देखा है तो जो LED हमने अब तक यूज किये हैं वे सिंगल कलर के LED थे जिनके दो पैर हुआ करते थे तो ये जो आज हम इस्तिमाल करने वाले हैं LED इसे RGB LED खहते हैं अगर आपने Arduino का स्टार्टर केट लिया होगा तो उसमें आपको इस तरह का एक LED दिखाई देगा तो ये LED दिखने में ट्रांस्परंट है और इसके चार पैर है LED का जो प्लास्टिक वाला हिस्सा है उसके नीचे एक सर्कुलर रिंग है अगर आप उस रिंग को छूओगे तो एक साइज में वो रिंग कटी हुई है यानि कि वो जो हिस्सा है वो फ्लैट कर दिया गया है तो फ्लैट वाले हिस्से से अगर आप पिनों को गिनेंगे तो यह जो चार पिन है यह इस प्रकार से हैं रेड, कॉमन, ग्रीन और ब्लू इसमें से जो सबसे लंबी पिन है वो कॉमन वाली पिन है तो आज के एक्सपिरिमेंट के लिए हमको कुछ और चीजों की जरुरत होगी इसके लिए हमें 330 ओहम के तीन रेजिस्टर्स की जरुरत होगी और साथ ही हम चार वायर्स का इस्तिमाल करेंगे हम इसके लिए लाल, हरा, नीला और काला इस रंग के चार वायर्स इस्तिमाल करेंगे ये सभी colors के वायर आपको आपके Arduino के startup kit में दिखाई देंगे और इस experiment के लिए हम एक bread board का भी इस्तिमाल करेंगे और साथ ही Arduino Uno के board का भी इस्तिमाल करेंगे तो सबसे पहले इस RGB LED को bread board के उपर fix कर दें LED को bread board के उपर fix करते समय इस बात का ख्याल रहे कि LED को बहुत जोर से मत दबाना और इस बात का भी ख्याल रहे कि जो चार पिंस हैं वो चारों holes के साथ मैश करते हों अगर आपने LED को बहुत जोर से दबाया तो यह पिं या तो टेड़े हो सकते हैं या फिर तूट भी सकते हैं अगर हलके से प्रेस करने पर भी LED के पर bread board के अंदर ना जाएं तो जो वायर्स हम इस्तिमाल करते हैं उन वायर्स का एक सिरा हाथ में पकड़ कर उस वायर की जो क्लिप है वो थोड़ी सी ढिली हो जाएगी और फिर उसके बाद हलके से RGB का जो LED है उसे bread board पर fix करने की कोशिश करें RGB LED को bread board पर fix करने के बाद हम उसे register से connect करेंगे common वाली pin को छोड़के बाकी तीनों पिनों को हम register का एक एक सिरा connect करेंगे common वाली pin को हम काले रंग की वायर कनेक्ट करेंगे register के दूसरे सिरे में हम लाल हरे और निले रंग की एक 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 वायर कनेक्ट करेंगे काले रंग की वायर का दूसरा सिरा Arduino के power वाले section में जो ground की दो पिने हैं उसमें से एक पिन में उसे जोड़ दें और Arduino के digital pins में 9, 10 और 11 इन pins का हम इस्तिमाल करेंगे लाल रंग की वायर 9 नंबर के पिन में हरे रंग की वायर 10 नंबर के पिन में और नेले रंग की वायर 11 नंबर के पिन में हम connect करेंगे तो यह होगा हमारा RGB LED का वायरिंग इतना करने के बाद Arduino के board को USB केबल से अपने computer को connect करने और फिर उसके बाद अपने computer में install किया हुआ Arduino का software ओपन करें इस experiment के लिए हम जिस program का इस्तेमाल करने वाले हैं उसका नाम है colors.ino यह program download करने के लिए जो link है वो आपको इस video के नीचे description box में दिखाई देगी वहाँ से आप colors.ino इस file को download करें और फिर उसे double click करने पर यह आपके Arduino के IDE में open हो जाएगा. यह एक छोटा सा program है जो RGB के अलग-अलग pins को अलग-अलग समय पर supply देकर एक-एक second का delay उसमें देता है. तो इस program को मैंने इस तरह से modify किया है कि आपको इसकी programming समझने में आसानी होगी. तो इस program को पढ़के समझ लें और फिर उसके बाद verify button पर क्लिक करें. verify का जो button है वो right mark वाला button है Arduino की IDE में इसके ओपर क्लिक करने पर अगर आपके program में कुछ खामिया होंगी तो दिखाए देगा. या फिर done compiling ऐसे message आपको bottom वाले हरे रंग के बार में दिखाए देगा. अब इसके बाद आप upload वाला जो icon है जो दूसरा icon है right वाले icon के बगल में उसके ओपर क्लिक करें. तो यह जो program हमने लिखा है यह Arduino के board के उपर जो micro controller है उसके ओपर यह upload हो जाएगा. जैसे ही upload पूरा हो जाएगा आपको अपनी LED जो है वो अलग-अलग रंगों में flash होती हुए दिखाई देगी. अगर आपने इस experiment के program को समझ लिया है तो आप इसको modify करके कुछ experiments कर सकते हैं. तो आज का experiment इस तरह से था. आज हम यहीं रुकते हैं फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक और experiment के साथ.